कालपी कागज, कालीन और कपड़ा यानी फुरके से कालपी पहचानी जाती है। आल्हा के काल से यहाँ हाथ से कागज बनाने का कारोबार था। आजाद भारत में भी ये कारोबार फलता और फूलता रहा है। यहाँ का बनाया गया कागज शुभ कार्यों के लिए अच्छा माना जाता है। यहाँ कई फूलों के अलावा तुलसी मिश्रित कागज भी बनाया जाता है। ये कागज शुभ कार्यों के समय निमंत्रण पत्र के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन चीन के बने सस्ते कागज ने यहाँ के कागज उद्योग को काफी नुकसान पहुंचाया है। ये लगभग डेढ़ सौ कागज बनाने की फैक्ट्री थी। अब 50 से 60 फैक्ट्रियां संचालित हैं, शेष फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं। ये फैक्ट्रियां 10,000 लोगों को रोजगार उपलब्ध कराती हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने कालपी के कागज उद्योग को वोटिंग ओपी के तहत सहयोग दिया है और ये कंपनियां एक बार फिर गति पकड़ रही हैं। यहाँ का शानदार कागज एक बार फिर शुभ और व्यवसायिक गतिविधियों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा।
कि ये कालपी का कागज़ उद्योग बहुत पुराना है, बहुत पुराना। हालाँकि में भी इसका कालपी के कागज़ का वर्णन दिया है। और वो कुछ समस्याएँ रही ऐसी कि अब कागज़ का उद्योग थोड़ा कमज़ोर होने लगा। कुछ चाइना का कागज़ आ गया, इसलिए वो सस्ता है, ख़राब भी है, ये महँगा भी है और बहुत अच्छा भी है, इसलिए थोड़ा परेशानी हो गई। और उसमें हमने फिर माननीय मुख्यमंत्री से कहा कि हमारे कागज़ का उद्योग बहुत पुराना है, ये मृतप्राय हो रहा है, इसको जीवंत जीवंत प्रदान करने के लिए आपकी आवश्यकता है मदद की। तो उन्होंने इसको ओडीओपी में लिया, एक जिला एक उत्पाद में इसको शामिल किया। और उससे हुआ ये कि जो समस्याएं थी कागज़ उद्योग में यहाँ के व्यापारियों को, उस समस्याओं का निदान भी किया। उन्होंने यहाँ बहुत मदद की उद्योगों को। और आज स्थिति यह है कि अब जितनी बची हैं, पचास साठ के करीब फैक्ट्रियाँ यहाँ बची हैं, वो सुचारू रूप से चल रही हैं और सरकार इसको मदद भी।